Hello friends, welcome to Neelskitchen. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ माँ लड्डू की रेसिपी। अगर आपने ये नाम पहली बार सुना हो तो आपको मैं बता दूँ कि इस लड्डू को साउथ इंडिया में फेस्टिवल में बनाया जाता है। और वैसे इस लड्डू को बनाना इतना आसान है कि आप इसे कभी भी मिनटों में बना सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसे किस तरह से बनाया जाता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 250 ml के कप में एक कप भुने हुए चने की दाल। ये वही दाल है जिसे हम चटनी बनाने के लिए यूज़ करते हैं। आधा कप शक्कर, जिसे कि आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई कप घी, दो हरी इलायची और सात से आठ काजू, जिसे कि मैंने बारीक काट लिया है। काजू के साथ अगर आप चाहें तो और भी ड्राई फ्रूट्स जैसे कि बादाम, किशमिश और चिरौंजी ये सब भी यूज़ कर सकते हैं। तो आइए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मीडियम वाला मसाला मिक्सी जार लिया है और इसमें चने की दाल को डालकर इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। चने की दाल को पीसने के पहले मैं आपको बता दूँ, वैसे तो ये चने की दाल भुनी हुई है तो हमें इसे रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप चने की दाल जो यूज़ कर रहे हो वो अगर थोड़ी पुरानी हो गई हो या फिर बारिश का मौसम हो तो आप इसे दो से तीन मिनट तक हल्का सा रोस्ट कर लें ताकि इसमें जो थोड़ी बहुत नमी हो वो ख़त्म हो जाए और फिर इसे ठंडा करके इसका पाउडर बनाएं। तो देखिए मैंने इसका इस तरह से फाइन पाउडर बना लिया है। तो अब मैं इसे एक बाउल में शिफ्ट कर दूंगी। अब इसी जार में मैं डालूंगी दो इलायची और शक्कर, इनका भी हम फाइन पाउडर बना लेंगे इस तरह से, और फिर इसे भी हम सेम बाउल में शिफ्ट कर देंगे। अब मैं एक छोटी सी कढ़ाई में एक बड़े चम्मच घी गरम करूंगी और अब इस काजू को उसमें डालकर लो फ्लेम पर लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करूंगी। अगर आप और भी ड्राई फ्रूट्स का यूज़ कर रहे हों तो आप उन्हें भी फ्राई करके इसमें डाल सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखें कि किशमिश को फ्राई ना करें, क्योंकि घी में किशमिश को फ्राई करने पर वो फूल जाता है और उसका स्वाद भी कड़वा हो जाता है। तो देखिए ये इस तरह से लाइट ब्राउन होने लगा है। बस अब हम यहाँ पर गैस को स्विच ऑफ कर देंगे और काजू को घी सहित बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसी कढ़ाई में मैं बचे हुए घी को गर्म कर लूँगी। जब तक घी गर्म हो रहा है मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहूँगी कि अगर आप जब भी किसी लड्डू या मोयन के लिए घी का यूज़ करें उसे हमेशा गर्म करके यूज़ करें। इससे जो भी डिश आप बना रहे हैं उसका स्वाद तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ उसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। मतलब जो भी चीज़ आप बना रहे हो वो ज़्यादा दिनों तक फ्रेश रहती है। तो देखिए घी अब गर्म हो चुका है, तो अब हम गैस को स्विच ऑफ कर देंगे और इस गर्म घी को बाउल में शिफ्ट कर देंगे। घी अभी काफ़ी गर्म है तो अभी हम इसे चम्मच से मिला लेंगे और थोड़ा ठंडा होने पर हाथों से अच्छी तरह से मसल कर इसे आपस में मिक्स कर लेंगे।
और अब थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेकर इसके हम लड्डू बना लेंगे। वैसे तो ये लड्डू एक हाथ से आसानी से बन जाते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो दोनों हाथों को लड्डू बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से आसानी से ये लड्डू बन जाते हैं। तो एक कप भुने हुए चने की दाल से आप मीडियम साइज़ के आठ लड्डू बना सकते हैं। तो देखिए, है ना इस लड्डू को बनाना बहुत ही आसान। आप भी इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.